नमस्कार दोस्तों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्तों केशे हैं आप शबी उम्मीद करते हैं कि भगवान शुनदेप के शिर्वाशी आप शबी बहुत अच्छे होंगी दोस्तों आप शबी को बता दे कि अब हो जाए तयार आप शिवी के जूनकाल में बगवान शिंदेप का माया चलने वाला है जिया दोसुन अब आपके जूनकाल में आने वाले छे दिनों के अंदर जो बड़ी घटना होगी दोसुन सुनकर आप फूले नहीं शुमाएंगी खुशियों का ढूल आपके घर में बजने वाले ही जिया दोसुन पूरे गली महले में आपका ही नाम गुंजेगा शब लोग कहेंगे कि वाह क्या नशिव है जिया दोसुन दोसुन आप शिवी को बता दे कि आने वाले छे दिनों के अंदर भगवान शनी की अश्यम किरपा आपके पर्तेक च्छतर में आपको मिलने वाले है धलाब के चितर में, आपके केरियर बिजनस और वैपार के चितर में आपको वो बड़ी कुछ कबरिया मिलने वाली है इन्हें शुन कर आपके होस उड़ जाएंगे जिया दोसों शादिशा दोसों आप शबी को हमिया बात बताना चाहेंगी कि अब आपको अपने जुनकाल में कुछ चीजों को लेकर शाओधर रहना अत्यनताख्शा होगी जिया दोसों जो गलतियां आपने पिछले शमय की है उन गलतियों को अब आपको छोड़ना होगा तबी दोसों आप आगे चलकर कोई भी मुशिबत में नहीं पढ़ेंगे जिया दोसों आप शबी को बता दे कि पिछले शमय आपने जिन लोगों पर भरुशा किये हैं जिन लोगों पर यकीन करके अपने कोई भी कारे उनके हाथों में दिये हैं तो दोस्तों अब शेवह गलती आपको नहीं करनी है और कौन-कौन शेविशेश बातों का अब आपको आने वाले 6 दिनों के अंदर ध्यान रबना है शबी बातें बहुत ही महत्पुन तरीके शेवह गरहों के गोश्चर पर निनमीत है अर्थात जो भी भकत आज के इस वीड देर है लेकिन अंधेर नहीं है जब शबी के रास्ते बंद हो जाते हैं तो दोस्तों एक भगवान का ही रास्ता बचता है जिने हम खट-कटाते हैं जिया दोस्तों और वहाँ पर जाने शी कोई भी व्यक्ति घबराता नहीं है क्योंकि दोस्तों वहाँ पर भगवान की दर आर्त्मक उर्जाएं आपके जुनकाल से लुप्त होने वाली है और चुनकाल में आपको हर एक परकार की खुषया मिलने वाली है जिनकी आपने पिछली कम नगिया है जे दोस्तों आपके कर्मों का फल तो आप आपको मिलकर ही रहेगा कि दोस्तों निया की देवता भगवान शिंदेव अगर आपके शाथ है तो दोस्तों आपको डरने की कोई बात नहीं भगवान आपको जो भी दे रहे हैं दोस्व वे आपके लिए कम नहीं है और दोस्व जब आप इन्हें शुरेंगे इन्हें जानेंगे तो दोस्व आपके आँखों में खुशी के आशो आजाएंगे क्यों दोस्व आप शिभी को बता दे कि पिछले कई शमेशे आप उने बहुत ज़्यादा मेहनत किया है बहुत ज़्यादा शब्र रखा है सभी लोग आपको जितना चिडाते थे सभी लोगों ने जितना आपको दुख दिया है वे शबी चीजों को आप यश में भी याद करते हैं और दोसों जब भगवान ने आपकी श्रूली है तो दोसों आखों में आशुआना लाजमीशी बात है जिया दोसों तो दोसों बीना देर किये जानते हैं कि कौन-कौन सी कुछकुब्री भगवान शुनदेव के शिर्वाद से अलगाव जिसी बातों पर बिजार मर्श होगा कुछ बाद इबाद की स्तिती भी बन शकती है दोस्तों यू आपके लिए शमय होगší धैरी बना कर रखना आपके लिए उचित रहेगा गर के किश्य वैक्ति के स्वास्त को लिकर चिंता भी रह शकती है और इश्कप्रांद आपके लिए शमय होगे दोस्तों आपको बता दे कि युवाओ दोवारा जरुवत से अधिक पेशा खर्च भी हो शकता है पेशे को समालना और योगतिरिश्के से खर्च करना इनमें आपको इसमें ध्यान देना चाहिए दोस्तों जिन लोगों को आर्थिक विशे में अधिक परगति की अपेशा है दोस्तों उनको योग दिशा में अपनी मेरत लाने की अवशकता है इसमें होने वाली है और इश्क परान दोस्तों हर एक बात पर अधिक ध्यान देने की आपको अवशकता होगी तबी जाकर आपने काम को गती में ला पाएंगे और इश्क प्राहन दोस्वें आपके लिए समय होगे आपके दिंचर्या के लिए समय होगे दोस्तों आपको बता दें कि यह अधिक्तम समय समाजिक तथा भारी गतिदियों में वहितित होगा अचानक से कोई महत्पुन काम बनने से मन में भी परिश्मता बने रहेगी परत्युगिदा शमन्दी परिशा के लिए प्रयारश्ट बिद्यारतियों के लिए शमय उत्तम है और इश्कुप्रान दोस्तों यश्मे कभी कभी आप जो है आपके गुशेव और फिर गलत सब्दों के परियोग का नकार्तम अश्वर आपके बच्चों पर भी पढ़ सकता है इसलिए दोस्तों अपनी बोल भाज में उचित सब्दों का चैर करें घर के वरिश्वक्तियों की शला को नदर अंदाज बिल्कुल नं करें ये आपके लिए शमय बैतर होने वाले है और इश्कुप्रान दोस्तों ये शमय आपके लिए शमय होगे आपको बता दे कि दोस्तों आपके जिद्धी सभाव के करण आप मन चाही बात को मना पाएंगे लेकिन दोस्तों इसके वज़शे किसी को आप जो एक गहरी चोड़ भी पहुचा सकते हैं अपने शब्दों का इस्तमाल करतिश में ध्यान दे रहोगा दोस्तों आपको मिले हुए ज्यान और अपनी चमता की वज़शे आपका एंकार भी यश्मय बढ़ रहा है तो दोस्तों इने पर ध्यान रखें क्योंकि ये आपके भईश के लिए नुक्षान दायक होँशकते हैं इसको प्रांद दोस्तों यश्मय आपके लिए जो समय होगे आपको बता दे कि यश्मय मिला जुला परवाव देने वाला श्मय होगा दोस्तों यश्मय दोपार के बाद पुर्णत इस्तिती जो है अनुकुल रहेगा विद्यार्तियों को भी आशा के नुरूप पहिड़ा मिलने से आप जो है तराव मुल्त यश्मय महसूस करेंगे जरत पढ़ने पर आपको अपने सुपचिंग्तों से उचित मदद भी मिलने वाले हैं और इसको प्राद दोस्तों इसमें दिन की शुरुवात में कुछ प्रेशनियां भी रहने वाली है प्रण्दू दोस्तों जल्दबाजी वह फिर भागुता में कोई भी निर्दे न ले इनकी वज़श्वे बना बनाया हुआ काम भी बिगड़ सकता है वहार या फिर में कोई उच्छन या फिर विद्यस में नोकरी करने की एपक्षा रखता है तो दोस्तों उसके लिए कोई जो है शायता की ज़रत हो शकती है दोस्तों यह में दूसरों की आर्थिक शायता करने से पहले अपनी प्रस्तिती को भी जान लेना आपके लिए जरुरी होगा दोस दोस्तों कुछ समय से जिस सुकुन के तलास आप कर रहे थे दोस्तों वह यह में हासिल हो जाएगा और आप आत्म चिंतन दौरा अपने जिवन सहली में सुधार लाने की चेश्टा भी करेंगे दोस्तों घर के निर्मान शमंदी कोई रुकावा कारे भी पूरा हो शकता है तो दोस्तों उन्हें आप दोबारा शूरूर करने का जो समय होगा उचेश्ट समय होगा और इश्कुप्रांद यह में आपको ध्यान रखना चाहिए कि जल्दभाजी में लिए हुए क्यों भी निरले गलत हो सकता है आपके कुछ शपने अधूरे रहने के वुज़े मन मे थोड़ी से उदासी भी रहेगी दोस्तों ध्यान रखें कि जिस व्यक्ति पर आपको उस जद से ज्यादा भर्शा करते हैं वहीं व्यक्ति के शाथ विश्वास घाद भी होशकता है और इश्कुप्रांद आपके शमय होंगे आपके दिंचरिया के लिए जो समय होंगे दो अपने से जुड़े सबी विवादों में भी जो भी समस्यात थे उनका निप्टारा होगा और इश्कुप्रांद दोस्तों यह में आपके लिए शमय होंगे अगर आपकी केरेर को लिकर बात करें तो दोस्तों यह में कार्य चित्र में आपकिसी नए कार की रूप रेखा त दोस्तों पुनु रूप से आप यह में संतुष्ट उतना नहीं हो पाएंगे जितना आप आर्थिक शमस्याओं को हल करना चाहते हैं लेकिन दोस्तों आपको ध्यान को केदित रखना चाहिए भविश्क को लेकर आप नहीं उजनाओं को बनाएं और भविश्क में आप दोस्तों शरकारी शवारत व्यक्ति किसी भी गयर कानुरी काम में रूची ना ले कोई इनक्वारी आदी भी हो शकती है और इश्क प्राण दोस्तों यह में आपके केरेल के लिए जुसे में होगे दोस्तों आपको बता दें कि वह शाय के नजरिये से समय धंदाएक भी रह पूरे करने में भी सक्चम रहेंगे दोस्तों पहली इनकम मिलने से यह वर्ग का और अधिक आत्मिश्वास यह समय बढ़ने वाले हैं और अपने ध्यान को भी आप काम के प्रती केंदित यह समय कर पाएंगे और इश्क प्राण दोस्तों यह समय आपके केरेल के लिए जिस लाव बैतरी शापित होगी नोगरे पेशाव व्यक्तियों को यह में अचानव कोई सूप समचार की प्राप्ति हो शक्ति है और इसको प्राण तो इसमें अगर आपकी लव लाइप कर बात करें तो दोस्तों यह व्यक्तिकत समस्याओं का अशर पारिवरिक जुवन पर भी को से आप अपने पर्वार को अधिक चुमए भी यह मैं नहीं दे पाएंगी और इसको प्राण तो यह आपके पारिवरिक जोटर लीग के लिए दोस्तों आपको बता दें कि दिन भर की वस्ता के बाद पारिविलिक श्रदस्यों के शार्त समय वहितित करना शारी थकान को भुला देगा प्रंतु पति-पत्नी में कोई नौक जोग भी संभाव है तो दोस्तों अगर आप बचना चाहते हैं तो यश्मे अपने वानी पर स् समय होगे आपको बता दें कि पती-पत्नी में आपसे समाजस का भी अभाव रहेगा जिसका आसर घर प्रवार पर भी पड़ सकता है वेर्थ की मौझ मस्ती से यसमें दूर रहे यह आपके लव लाइप के लिए और आपके पारेवरिक जोन के लिए अत्य उत्तम होगे और दोस्तों अगर आपकी श्वास जैने सिहत को लेकर बात करें तो दोस्तों इस तरियों को जोड़ों में दर्द या पिर इस तरह जिनित रोगों की वज़े से परिशानी रह सकती है काम के शाथ साथ अपने श्वास का भी आपको यह में अवश्य ध्यान रखना चाहिए यह आपके स्वास के लिए बैतर होगे और इसको प्रांद हैसे में शरवाइकल ओपिर कंदों का दर्द आपको पहशान कर सकता है वह याम और योगा इसका उचित इलाज होगा तो दोस्तों इने पर आप जरूर ध्यान दे इसको प्रांद होगे आपको बता दे कि स्वास अंत प्रेगा पंट